तो होपफुली आप लोगों ने अभी तक जो हमने टैरिफ्स पढ़े, टैरिफ्स के क्या इंपैक्ट हो सकते हैं वो हमने पढ़ लिया, और टैरिफ किस किस टाइप का हो सकता है वो हमने डिस्कशन कर लिया था, राइट, इन प्रीवियस हमारे पार्ट में, तो आपने वो रिवाइज कर लिया होगा। आज हम थोड़े बहुत, मैंने जैसा कि आपसे कहा था कि कुछ चीजें और है टैरिफ्स के बारे में जो हमें समझनी पड़नी है, तो आज हम डिस्कशन करेंगे उन टॉपिक्स के बारे में जो आगे हमें समझना है। चलो तो देखो, सबसे पहले आज हमें समझना है Countervailing duties, ठीक है। तो पहले वही एक बार मैं रफली आपको समझा दूं कि Countervailing duties क्या है, CVDs, ठीक है। देखो काउंटर का मतलब ही आप समझ रहे हो ना कि मैंने कुछ कहा उसको आपने काउंटर कर दिया, राइट। चाहे वो काउंटर आंसर कर दो, चाहे वो काउंटर क्वेश्चन कर दो। तो काउंटर करने का मतलब होता है कि मैंने कुछ किया तो तुम भी कुछ करोगे, दैट इज काउंटर। तो ऐसे ही बनती है हमारी Countervailing duties. अब ये Countervailing duties काम कैसे करती है? मान लो स्टूडेंट्स की कोई एक कंट्री है, लेट्स जस्ट सपोज कि कोई कंट्री है, कंट्री ए, ठीक है। कंट्री ए ने क्या किया, कंट्री ए ने जो उस कंट्री के डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स हैं, ठीक है, मान लो किसके, स्टील के, ठीक है, जो उस कंट्री के डोमेस्टिक स्टील के प्रोड्यूसर्स हैं, कंट्री ने अपनी कंट्री के उन प्रोड्यूसर्स को क्या ऑफर किया, वहां के गवर्नमेंट ने सब्सिडी ऑफर किया, ठीक है, या किसी तरीके के टैक्स कंसेशंस ऑफर कर दिए, ठीक है। तो या फिर उन्होंने सब्सिडी, देखो बहुत ब्रॉड टर्म है, पहले मैं आपको सब्सिडी समझा दूं। वैसे मुझे पता है कि ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट स्टूडेंट को जो लेक्चर देख रहे हैं सब्सिडी पता होगा, तो एक जल्दी से एक बार बता देता हूं ब्रीफ में ताकि एक बार रिकॉल हो जाए। सब्सिडी का मतलब होता है स्टूडेंट फाइनेंशियल असिस्टेंस। सब्सिडी का क्या मतलब है? Financial assistance provided by the government, provided by the government, ठीक है। ये वो फाइनेंशियल असिस्टेंस होती है स्टूडेंट जो कौन प्रोवाइड करता है आपको, आपके देश की सरकार आपको देती है। कई बारी ये सब्सिडी किसी चीज के कंजम्पशन के लिए दी जाती है, कई बारी ये सब्सिडी किसी चीज की प्रोडक्शन के लिए दी जाती है, लेकिन सब्सिडी में मिलती है। अब मैं आपको इसको प्रैक्टिकली रिलेट करके बताता हूं, जस्ट याद करो, जो भी सिलेंडर आपके घरों पे आता है उसमें आपको सरकार सब्सिडी दे रही है ना, क्योंकि मार्केट रेट जो सिलेंडर का है, if I am not like I am not sure but somewhere around fourteen hundred fifteen hundred का सिलेंडर है, ठीक है, या ग्यारह बारह सौ का भी हो सकता है, लेकिन आपको सरकार वो सात आठ सौ पांच सौ छह सौ के आसपास का दे रही है। इसके पीछे की वजह क्या है? सरकार आपको एक फाइनेंशियल असिस्टेंस दे रही है, राइट। सरकार आपको एक तरीके से इकोनॉमिक असिस्टेंस दे रही है ताकि वो एक नेसेसिटी चीज है जिसकी कंजम्पशन किसी भी हाल में स्टॉप नहीं होनी चाहिए। तो ताकि उसकी कंजम्पशन स्टॉप ना हो, इसके लिए सरकार आपको क्या ऑफर कर रही है? सब्सिडी ऑफर कर रही है, राइट। चलो ठीक है, तो मान लो ये जो स्टील के डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स है, इनको सरकार ने क्या दिया? फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया। मतलब इनको सरकार ने क्या दिया? इनको सरकार ने दी सब्सिडी कि आपको प्रोडक्शन करना है, आप प्रोडक्शन करिए, ठीक है, हम आपको सब्सिडी देंगे। अब सब्सिडी का सीधा इंपैक्ट किस पे आता है स्टूडेंट? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पे। इस पे आता है इंपैक्ट कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पे। अब कैसे आता है? मान लो आप स्टील को प्रोड्यूस करने के लिए जो भी रॉ मटेरियल्स वगैरह परचेज कर रहे थे, पहले आप हंड्रेड रुपीज का परचेज कर रहे थे। आप में से बहुत से स्टूडेंट्स एग्रीकल्चरल सब्सिडीज जानते ही होंगे, तो बस वही काम यहाँ पे है। बट सरकार ने अब आपको सब्सिडी दी तो अब आपको रॉ मटेरियल जो मिल रहा है वो सिक्सटी रुपीज का मिलने लग गया। भाई रॉ मटेरियल जैसे ही आपको सब्सिडाइज रेट पे मिलेगा, उससे आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन क्या हो जाएगी? Your cost of production will be lower down. तो अगर फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलने से मेरी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो जाती है तो स्टूडेंट्स ऐसे केस में होगा क्या? ऐसे केस में ये होगा कि
आप मान लो एक है कंट्री बी,
एक है क्या? एक है कंट्री बी। कंट्री बी में स्टील महंगा पड़ रहा है, ठीक है, वहां की सरकार सब्सिडी नहीं दे रही, तो कंट्री बी के लोग क्या करेंगे? वो ज्यादा से ज्यादा इंपोर्ट करना शुरू कर देंगे। किससे? वो इंपोर्ट करना शुरू कर देंगे कंट्री ए से, क्योंकि उनको पता है कंट्री ए में सब्सिडी मिल रही है जिसकी वजह से कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम है, तो इसको क्या करते हैं? इंपोर्ट कर लेते हैं। अब इसमें कंट्री ए का तो फायदा है क्योंकि वो तो एक तरीके से क्या कर रहा है, वो तो एक्सपोर्ट कर रहा है दबा के, तो उसको तो फायदा है। लेकिन जो कंट्री बी की गवर्नमेंट है उसको तो देखना पड़ेगा ना, क्योंकि उसकी जो डोमेस्टिक स्टील की प्रोडक्शन होगी ये हैम्पर हो जाएगी इससे, राइट। तो ऐसे में कंट्री बी क्या करती है, countervailing duties के ऑप्शन को यूज करती है। मतलब अगर तुम किसी ऐसे नेशन से कोई भी आइटम मंगा रहे हो जो वहां पे सब्सिडाइज रेट पे होने की वजह से बहुत सस्ता है और जिसके इंपोर्ट की वजह से तुम्हारी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को किसी भी तरह का नुकसान पहुंचेगा, तो उनके ऊपर टैरिफ्स को इंपोज कर दिया जाता है ताकि डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज के लिए कोई भी दिक्कत किसी तरह की ना आए। तो होपफुली आपको एक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अब जरा रीड कर लेते हैं। तो देखो, countervailing duties, also known as anti-subsidy duties, are trade import duties imposed under World Trade Organization.
Rules to neutralize the negative effects of subsidies. These are imposed after an investigation finds that a foreign country subsidize its exports, injuring domestic producers in the importing country, right? कि जो फॉरेन की कंट्री है वो अपने एक्सपोर्ट्स को सब्सिडाइज कर देती है क्योंकि वो जानबूझ के कोशिश करती है कि भाई मेरे यहाँ से एक्सपोर्ट्स करवा लो बस, लेकिन जहाँ से एक्सपोर्ट, जैसे चाइना बहुत बड़ा एग्जाम्पल है इसका, राइट, लेकिन जो कंट्री इंपोर्ट कर रही है उसका तो नुकसान होगा। According to World Trade Organization rules, a country can launch its own investigation and decide to charge extra duties, provided such additional duties are in accordance with the GATT, that is General Agreement on Trade and Tariffs. मैं एक बात आपको क्लियर कर दूं स्टूडेंट, गैट जो है वो अब खत्म हो गया 1995 के अंदर, मतलब 1955 के आसपास एक General Agreement on Trade and Tariff शुरू हुआ था, जिसमें बहुत सारे, जिस एग्रीमेंट के अंदर बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को डिफाइन किया गया था जब कंट्रीज आपस में ट्रेड करेंगे। लेकिन गैट को खत्म कर दिया गया 1995 के अंदर जब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को बना दिया गया था, राइट। चलो, Since countries can rule domestically whether domestic industries are in danger, whether foreign countries subsidize the products, the institutional process surrounding the investigation and determinations has significant impacts beyond the countervailing duties. Okay. Countervailing duties in the US are assessed by International Trade Administration of the US Department of Commerce. अब आप समझ रहे हो कि हर कंट्री ने अपने यहाँ पे एक डिपार्टमेंट बना रखा है स्टूडेंट्स, वो डिपार्टमेंट जिनका काम ही होगा इन सारे तरह के जो प्रैक्टिसेस हो रही हैं इंटरनेशनली उनको देखना समझना। It determines whether imports in uh, question are being subsidized and if so by how much. तो उनको ये देखना है कि जो तुम इंपोर्ट्स कर रहे हो वो दूसरे कंट्री में सब्सिडाइज किया, देखो क्या लिखा हुआ है, it determines whether imports in question are being subsidized. Import subsidize होने का मतलब है वो जो एक्सपोर्ट सब्सिडाइज कर रहा है तो एक तरीके से तुम्हें भी सब्सिडी, तुम्हें भी सस्ता मिलेगा, तो उसको देखना और देखना और साथ में ये देखना कि कितना आपको सब्सिडी मिल जाएगी। So if there is a determination that there is material injury to the competing industry, मतलब उनको लगता है कि अगर किसी भी तरीके का उनको आभास होता है कि भाई इससे डोमेस्टिक इंडस्ट्री में दिक्कत आएगी, the Department of Commerce will instruct US Customs and Border Protection to levy duties in the amount equivalent to subsidy margins. वो कह रहा है कि उस केस में क्या करेगा, वो यूएस कस्टम्स एंड बॉर्डर को बोल देगा कि भाई ये जो आइटम है, ये एक्सपोर्ट जो इंपोर्ट किया जा रहा है, इस पे तुम क्या करना है, इस पे तुम ड्यूटी लगा देना, कितना, जितना सब्सिडी मार्जिन है। तो वहां पे तुमने सब्सिडी के चक्कर में सस्ता खरीद लिया, यहाँ पे इन्होंने मार्जिन लगा दिया, तुम वहीं पहुंच गए, तो डोमेस्टिक इंडस्ट्री के साथ तुम एक फेयर कंपटीशन में आ जाओगे, right. Okay, Petitions for remedies may be filed by domestic manufacturers or unions within the domestic industry. The law requires that the petitioner represent at least 25% of the domestic production of the goods for which competition is causing material injury. वो कह रहे हैं कि जो लोग, अब ऑब्वियसली बात है जिन लोगों को नुकसान हो रहा है वो तो सोचेंगे ही सोचेंगे, तो इसीलिए वो क्या है कि वो लोग पिटिशंस वगैरह फाइल करते हैं। लेकिन यूएस का रूल क्या है कि जो भी तुम कर रहे हो एटलीस्ट 25% of domestic production of the goods for which competition is causing material injury, ठीक है। वो कह रहे हैं कि भाई हम ये चीज तुम्हारी तब सुनने के लिए करेंगे जब तुम जितना भी तुम इंपोर्ट कर रहे हो उसका जो 25% जो है उतना नुकसान होना चाहिए, उससे कम है तो फिर कोई नहीं सुनाई देगा तुम्हारे को। आगे, The WTO's agreement on subsidies and countervailing measures, which is contained in the General Agreement on Tariffs and Trade in 1994, defines when and how export subsidies can be used and regulates the measure that nations can take to offset the effect of such subsidies. These measures include the affected nation using the WTO's dispute settlement procedure to seek withdrawal of the subsidy or imposing countervailing duties on subsidies, subsidized imports that are hurting domestic producers. तो कह रहे हैं कि देखो इसमें है क्या कि जो WTO का agreement on subsidies and countervailing measures है, ठीक है, वो कह रहे हैं वो इस बारे में आपको बताता है कि जो ये एक्सपोर्ट सब्सिडीज को यूज किया जा रहा है इसको ऑफसेट कैसे किया जाए, इसके इंपैक्ट से कैसे बचा जाए, उस केस में CVDs का इस्तेमाल कैसे किया जाए ताकि जो तुम्हारे एक्शन की वजह से मेरी डोमेस्टिक इंडस्ट्री को नुकसान पहुँच रहा है, ठीक है, मैं उसको ठीक कर सकूँ, उसे करेक्ट कर सकूँ, right. The definition of subsidy in this regard is quite broad. It includes any financial contribution made by a government or government agency, including a direct transfer of funds, right? Or potential direct transfer of funds. Uh, तो इसमें दे रखा है कि उसने क्या कि डेफिनेशन सब्सिडी इस रिगार्ड में क्या दे रखा है, it includes any financial contribution made by a government or government agency, including a direct transfer of funds such as grants, loans, infusion of equity. वो कह रहा है कि यहाँ पे जो सब्सिडी का मीनिंग है वो थोड़ा ब्रॉड यूज किया गया है। वो कह रहा है कि कोई भी फाइनेंशियल कंट्रीब्यूशन जो तुम्हारी सरकार तुम्हें दे रही है या सरकार की कोई एजेंसी तुम्हें दे रही है जिसमें कोई डायरेक्ट फंड का ट्रांसफर भी जुड़ा हुआ है, राइट। ओके, चाहे टैक्स क्रेडिट्स भी क्यों ना मिले, जो भी गवर्नमेंट, देखो टैक्स क्रेडिट्स क्या होते हैं स्टूडेंट, कई बार आपने सुना होगा कि जैसे हम इंडिया में अगर बात करें तो इंडिया में एक होता है एमएसएमई, है ना। एमएसएमईज क्या होते हैं student, micro small and medium enterprises. तो ये जो एमएसएमईज होते हैं आ, इनको सरकार ये कहती है कि हम आपको लोन कंपेरेटिवली कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दिलवा देते हैं, जो टैक्सेशन है आपका उस टैक्सेशन को आपको टैक्स हॉलीडे भी देती है कई बार सरकार इन एमएसएमईज को कि तीन साल पांच साल जो नए बनते हैं तीन साल पांच साल के लिए आपको टैक्स नहीं देना है। तो इस तरीके से सरकार काफी सारे इनको बेनिफिट दे सकती है, right. So the WTO only permits countervailing duties to be charged after the importing nation has conducted an in-depth investigation into the subsidized exports. The agreement contains detailed rules for determining whether a product is being subsidized and calculating the amounts of such subsidy. Criteria for establishing whether these subsidized imports are affecting domestic industry and rules for the implementation duration of Countervailing duties which is typically five years. वो कह रहे हैं कि जो डब्ल्यूटीओ है वो काउंटरवेलिंग ड्यूटीज आपको चार्ज करने की परमिशन देगा, लेकिन स्टूडेंट्स वो आपको तभी देगा जब वो कहेगा कि पहले पूरी एक डिटेल इन्वेस्टिगेशन करो, और वो डिटेल इन्वेस्टिगेशन करने के बाद पूरा डॉक्यूमेंट मेरे पास लेके आओ, जिस डॉक्यूमेंट में वो सब चीजें मेंशन की जानी चाहिए कि एक्चुअली में तुम्हें हैम्पर हो रहा है, किस एक्सटेंट तक हैम्पर हो रहा है, ठीक है, और इसके साथ साथ तो ऐसे में तुम किस तरीके से मतलब काउंटर वेलिंग ड्यूटीज जो है वो एस्टैब्लिश कर सकते हो, क्राइटेरिया क्या रहेगा, वो सब चीजें आपको तब उसमें देखनी पड़ती है, राइट। चलो आगे हमें देखा है ऑप्टिमम टैरिफ, ठीक है। पहले तो एक बार एक बात क-, काम करते हैं, ऑप्टिमम का मतलब समझते हैं। जी, I am sorry, I am sorry, just a moment students. चलो पहले बात करते हैं ऑप्टिमम। तो भाई कॉमर्स के स्टूडेंट हो आप लोग, इससे ज्यादा बात मतलब मुझे नहीं लगता आपसे ज्यादा बार ऑप्टिमम कोई पढ़ता होगा। ऑप्टिमम को एक साधारण भाषा में बोले तो बेस्ट, ठीक है, और अगर और थोड़ा सा थोड़ा सा प्रिसाइज हो जाए तो ऑप्टिमम का एक तरीके से मश-, मतलब हो जाता है रैशनल। रैशनल का मतलब है स्टूडेंट जिसके अंदर बैड जो हो वो भी कम से कम हो, और जिसके अंदर जो गुड हो वो क्या हो, ज्यादा से ज्यादा, मतलब ज्यादा से ज्यादा लोगों का अच्छा हो रहा है और बहुत कम से कम लोगों के साथ बुरा हो रहा है, तो that is rational, ठीक है। तो रैशनल हमेशा होना चाहिए, तभी बातें बनती है, तभी न्यू चीजें इफेक्ट जो है उन चीजों के आते हैं कि बुराइयां उसके अंदर कम से कम हो और अच्छाइयां बहुत अच्छी तरीके से हो, तभी हम उस चीज को ऑप्टिमम बोलते हैं, बैलेंस्ड बोलना पसंद करते हैं। तो ऑप्टिमम टैरिफ का मतलब क्या है?
देखो स्टूडेंट, एक बात अभी थोड़ी देर पहले,
थोड़ी देर पहले सॉरी मतलब हमने पार्ट वन में एक बात समझी थी, अगर आप लोग याद कर पाए, जो भी टैरिफ आप लोग इंपोर्ट, अ, इम्पोज करते हैं, जो भी कंट्री टैरिफ इंपोज करती है, उससे उसके दो इंपैक्ट आते हैं। दो इंपैक्ट कौन से आते हैं? पहला इंपैक्ट स्टूडेंट जो टैरिफ का आता है वो ये आता है कि जिसकी वजह से, टैरिफ की वजह से कहीं ना कहीं आप अपनी डोमेस्टिक इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट तो कर रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं आप अपने फॉरेन ट्रेड को हैम्पर कर रहे हो। क्योंकि आप अपनी डोमेस्टिक इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हो, तो जिसकी वजह से कुछ हद तक आपका वेल ऑफ हो जाएगा डोमेस्टिक पार्ट पे, लेकिन क्योंकि फॉरेन ट्रेड नहीं आ पा रहा, आप कंपटीशन को रोक रहे हो, तो कहीं ना कहीं आपका थोड़ा सा वर्स ऑफ तो होगा। आप आज सोच के देखो ना, आप जितने भी बच्चे ये वीडियो देख रहे हो, आप सोच के देखो जितने भी स्टूडेंट्स हैं, अगर ये एडिडास, नाइकी, प्ले स्टेशन और दुनिया भर की जो चीजें हम लोग यूज करते हैं अगर ना आए हमारे देश में, तो वर्स ऑफ तो हमारा होना ही है ना, क्योंकि कहीं ना कहीं best of quality of technology जो है हम उससे तो कहीं ना कहीं बिल्कुल दूर हो जाएंगे। तो इसलिए अच्छा, तो वर्स ऑफ भी होता है। साथ ही साथ में कहीं ना कहीं आपका अगर आप फॉरेन ट्रेड रोकते हो तो इससे आपके वॉल्यूम पे बहुत फर्क पड़ेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं जब आप फॉरेन ट्रेड रोक रहे हो तो आपकी जो क्वांटिटीज है, ट्रेड का वॉल्यूम जो है वो आपका कम से कम हो जाएगा। हालाँकि आपके डोमेस्टिक ट्रेड की वैल्यू बढ़ जाएगी क्योंकि आप बाहर से कुछ मंगा नहीं रहे, तो जो डोमेस्टिकली जो ट्रेड हो रहा है उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी, राइट। तो मतलब जब आप टैरिफ को इंपोज करते हो तो काफी सारे जो क्वेश्चन होते हैं स्टूडेंट उनके आंसर करने जरूरी पड़ जाते हैं कि आपके टैरिफ से क्या-क्या इंपैक्ट आने वाला है, राइट। तो इसीलिए अब हमें जो समझना है स्टूडेंट वो समझना है ऑप्टिमम टैरिफ, कि टैरिफ का एक परसेंटेज इस तरीके का होना चाहिए जिससे कि मेरे वॉल्यूम, ठीक है, वॉल्यूम के साथ साथ मेरी वैल्यू ये अपने बेस्टेस्ट लेवल पे जा सके, ठीक है। मैं रिपीट कर रहा हूं, एक ऐसा टैरिफ प्लान करना चाहिए जिससे कि आपके जो डोमेस्टिक लेवल का जो नेट वेलफेयर है वो हमेशा क्या होना चाहिए, मतलब इन सबको कैलकुलेट करने के बाद, जोड़ने घटाने के बाद जो आपकी कंट्री का नेट वेलफेयर स्टेट आना चाहिए वो क्या आना चाहिए, वो हमेशा ज्यादा बढ़ा हुआ आना चाहिए। तो जिस भी स्ट्रैटेजी से आपकी कंट्री का नेट वेलफेयर मैक्सिमाइज होगा उसी टैरिफ को स्टूडेंट क्या कहा जाएगा, ऑप्टिमम टैरिफ का नाम दिया जाएगा, ठीक है। होपफुली आपको ये बात समझ में आ गई होगी। चलो आगे बात करते हैं, पढ़ते हैं जरा इसके बारे में। As we have discussed in the previous sections that when a large nation imposes a tariff on its importable commodity, the quantum or volume of its trade falls, but the nation's terms of trade improves. वो कह रहा है कि देखो वही जो अभी हमने पढ़ा कि अगर आप इंपोर्टेबल कमोडिटीज के ऊपर टैरिफ लगाओगे तो इसकी वजह से आपका वॉल्यूम तो कम हो जाएगा, लेकिन नेशन का जो ट्रेड है वो इंप्रूव हो जाएगा। On one hand, this fall in the volume of trade deteriorates welfare of the nation. अब क्योंकि वॉल्यूम कम हो रहा है तो कहीं ना कहीं आपके, आपके वेलफेयर पे कम फर्क पड़ेगा। क्यों कम हो जाएगा? क्योंकि वॉल्यूम के कम होने से ये कम होता है, क्वांटम कम होता है। क्वांटम के कम होने के साथ साथ क्योंकि आपका ट्रेड आप बाहर के देशों से कम कर रहे हो, तो वही मैंने आपसे कहा जो बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी, बहुत अच्छे गुड्स होंगे, शायद वो अब आपको अवेल नहीं हो पाएँगे, right. On the other hand, the improvement in terms of trade, the nation's welfare, लेकिन क्योंकि आप अपने देश में ट्रेड बढ़िया कर पाओगे तो कहीं ना कहीं इससे वेलफेयर बढ़ भी सकता है। Now, whether the nation's welfare overall increases, decreases or remains unchanged depends on the intensity of the two opposing forces. अब वो कह रहे हैं कि अब ओवरऑल तुम्हारा वेलफेयर बढ़ेगा या घटेगा तो उसकी वजह से उसको देखने के लिए ये अनचेंज होगा, हमें देखना पड़ेगा कि क्या इंटेंसिटी है, मतलब हमारे इंपोर्ट जिस, जिस पे हमने टैरिफ लगा रखा है वो उस गुड की जरूरत कितनी है, किस एक्सटेंट तक लोग उसको चाहते हैं। So A tariff is said to be optimum when its rate maximizes the domestic net income और net social welfare of the country. वो कह रहा है कि आप ऑप्टिमम तब मानोगे जब ये जो है आपके नेट जो सोशल वेलफेयर है कंट्री का बढ़ा दे, जैसा कि मैंने अभी आपको समझाया। In other words, this ideal rate is the best from all points of view, which is neither high nor low. A tariff is justified if the benefits to the consumers at the later stage are enough to make up for higher price during protection phase, right? The optimum tariff is one that makes gains from one factor to exceed the loss from the other factor to the maximum possible extent. समझ में आया कोई बात? वो क्या है कि टैरिफ को मतलब जस्टिफाई तब किया जाएगा जब अगर मान लो फ्यूचर में तुम्हें प्रोटेक्शन दी गई, ठीक है, कि भाई बाहर से प्रोडक्ट नहीं आएँगे, तो उसमें तुम प्रोडक्ट के प्राइस को बढ़ा सकते हो, राइट, क्योंकि प्राइसेस बढ़ जाएँगे, सप्लाई कम होने के से प्राइसेस बढ़ जाएँगे, तो तुम थोड़ा इतना प्राइसेस को बढ़ा सको कि लोग फिर भी तुम्हारे प्रोडक्ट को लेने के तैयार रहे। अब इसका मैं एक एग्जांपल देता हूँ स्टूडेंट, देखो प्रेजेंटली इंडिया का taxation system, taxation structure, domestic आपके इनकम कॉर्पोरेट टैक्स की बातें कर रहा हूं मैं आपसे। अगर आप प्रेजेंटली स्टूडेंट, अ, इंडिया का कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर देखोगे तो ये स्ट्रक्चर आपको सजेस्ट करेगा कि इंडिया के अंदर टैक्सेशन को लेके बहुत बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। एक एवरेज में इंडिया में आप साल का अगर एक ठीक ठाक इनकम 30 40 50 60 लाख कमा रहे हो तो इसमें आप ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट स्टूडेंट 43 45% तक सरकार को दे देते हो, ठीक है। कैलकुलेशन को प्रिसाइज करने के लिए कि साल में आप जितना भी कमा रहे हो उसका ऑलमोस्ट 4 से 5 महीने की इनकम स्टूडेंट आपकी सरकार लेकर के जा रही है। बैठ करके सोच के देखो, अगर आपकी इनकम का 40% ले गई तो इसका मतलब है 4.5 महीने 5 महीने की जो कमाई है सरकार ही ले गई आपसे। तो मतलब मैंने पूरे साल कमाया, इसलिए कमाया कि मैं आधा साल की जो इनकम है वो किसको दे दूं, सरकार को दे दूं। आप समझ रहे हो मेरी बात को? तो that is what that do we mean by taxation. यही हम टैक्सेशन से मीन करना चाहते हैं कि अब, अब एक बात सोच के देखो, इंडिया की पॉपुलेशन स्टूडेंट है 140 करोड़, 140 करोड़ के नेशन में अगर तुम, मैं रिपीट कर रहा हूं, 140 करोड़ के नेशन में अगर तुम इस टैक्सेशन को 15% कर दोगे ना, तो आप ऑप्टिमम टैक्सेशन स्ट्रक्चर की कैटेगरी में फॉल कर जाओगे, क्योंकि ये 15% होते ही बहुत से लोग जो आज की डेट में टैक्स की चोरी कर रहे हैं, टैक्स इवेजन करने में लगे हुए हैं, अपनी कंपनीज को कंसेक्यूटिवली लॉसेस में दिखा रहे हैं या कुछ काम को कैश में कर लेते हैं ताकि टैक्सेशन ना देना पड़े।
उस चक्कर से जो आपका इतना टैक्सेशन का जो अमाउंट का लॉस हो रहा है वो लॉस खत्म हो जाएगा। और 15% अगर आप कलेक्ट करोगे तो आज आप 40-45% कलेक्ट करके जितना कलेक्ट नहीं कर पा रही है गवर्नमेंट इंडियन, वो उससे ज्यादा कलेक्ट कर लेगी 15% में। बट गवर्नमेंट को ये बात कौन समझाए, ठीक है, जबकि बड़े-बड़े इकोनॉमिस्ट, बड़े-बड़े फाइनेंशियल प्लानर्स वहां पे बैठे हुए हैं, ठीक है। एंड एक और मैं आपको बताता हूँ student, this is one of the biggest reason every year, every year millions of people, millions of millionaires बोलूंगा मैं, हर कोई तो जा नहीं पाता, जो मिलियंस ऑफ मिलियनेयर्स हैं वो लगातार क्या कर रहे हैं, वो इंडिया छोड़ करके फॉरेन के देशों में जा रहे हैं जहां के टैक्सेशन स्ट्रक्चर फीजिबल है, like that of UAE, United Arab Emirates. तो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के अंदर आप जाकर के अपना कोई भी फैक्ट्री, कोई भी इन्वेस्टमेंट प्लान करेंगे, इनकम टैक्स यहाँ पे है नहीं, कॉर्पोरेट टैक्स यहाँ पे जरूर होता है, लेकिन वो कॉर्पोरेट टैक्स का भी जो मैक्सिमम परसेंटेज है दैट इज 15%। जितना छोटी आपकी कंपनी, जितना कम टर्नओवर, जितना कम प्रॉफिट, उतना कम परसेंट, जैसे जैसे बढ़ेगा तो वो मैक्सिमम 15% पर रुक जाएगा। आप देख रहे हो, and that is the reason कि बहुत से लोग वहां पे जाकर के अपनी लाइफ जीना पसंद कर रहे हैं, क्योंकि अपने इनकम का एक बहुत बड़ा पोर्शन आप बचा पा रहे हो, राइट। तो इसी को बोलेंगे ऑप्टिमम, जिसमें आप नेट जो है उसको बढ़ा सके। तो टैरिफ्स के केस में भी सेम वही बात होगी कि टैरिफ का परसेंटेज ऐसा होना चाहिए कि जो नेट वेलफेयर है कंट्री का वो बढ़े। ऐसा ना हो कि तुम अपने रेवेन्यू को इंक्रीज करने के लालच में तुम इतना टैरिफ कर लो कि लोग उस चीज को इंपोर्ट करना ही बंद कर दें, या फिर लोग उस चीज को स्मगल करना शुरू कर दें। ये कभी नहीं होना चाहिए, राइट। चलो आगे हम बात करेंगे। आ, देखो, in the words of Dominic Salvatore, optimum tariff is the rate of, of, of tariff which maximizes the net benefit resulting from the improvement in the nation's terms of trade against the negative effect resulting from the reduction in the volume of trade. To state it differently, under free trade, when nation increases its tariff rate, its welfare increases, but up to a maximum 1.6 till op-, optimum tariff, and then decreases as the tariff rate is ra-, raised above the optimum point. So eventually the nation is pushed back towards the autarky point where with the prohibitive tariff. वो कह रहे हैं कि देखो, वो कह रहे हैं कि आपको ये देखना पड़ेगा कि अगर आप टैरिफ रेट को इंक्रीज करोगे तो उससे वेलफेयर शायद इंक्रीज हो जाएगा क्योंकि पैसा आपके पास इकट्ठा हो गया, लेकिन एक लिमिट तक। फिर अगर आप डिक्रीज करोगे तो आपका प्रॉब्लम होगा। तो इसलिए आप रेट पहले से ही ऐसा रखो कि आपको ना इंक्रीज करने की जरूरत पड़े ना डिक्रीज करने की जरूरत पड़े, right. From the viewpoint of the rest of the world, as a large nation increases its welfare by imposing tariff, the welfare of its trade partner falls as it faces the inverse of the terms of trade of the tariff imposing large nation. The trading partner faces a lower volume of trade and also deteriorating terms of trade. Hence, its overall welfare declines. वो कह रहा है कि अगर एक मतलब अगर हम view point of the rest of the world as a large nation, अगर मैं ये मानूं कि बाहर के देश में बहुत बड़े कंट्रीज हैं, ठीक है, increases welfare by imposing tariff, अगर वो टैरिफ लगा के अपना वेलफेयर इंपोज करते हैं तो welfare of its trading partner falls, उनके ट्रेडिंग पार्टनर का वेलफेयर जो है फॉल्स हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यार आप कर क्या रहे हो, आप अपने देश में जो सामान आने देना है, ठीक है, उनके ऊपर बहुत ज्यादा टैरिफ लगा देते हो, तो जिसकी वजह से, क्योंकि आप एक लार्ज नेशन हो, एक डेवलप्ड कंट्री हो, आप तो अपना काम चला लोगे, लेकिन वो कंट्रीज जो आपसे कुछ सामान मंगा करके अपने वेलफेयर, अपनी कंपटीशन को बढ़ा रहे थे, उस केस में उनका नुकसान हो जाएगा, राइट। तो इसलिए आपको ये देखना पड़ता है, राइट, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इसे लिखा है, when all countries impose optimum tariffs, economic welfare will fall for each one of them. अगर सारी कंट्रीज क्या करेंगी, ऑप्टिमम टैरिफ्स के तरफ चले जाएँगी, तो आपका इकोनॉमिक वेलफेयर जो है वो क्या करेगा, सबके लिए फॉल कर जाएगा। क्योंकि आप अपने हिसाब से अच्छा सोच रहे हो, वो अपने हिसाब से अच्छा सोच रहा है, लेकिन इंडिपेंडेंटली कहीं ना कहीं उसका सफरिंग तो आपको आना पड़ेगा। इसको मैं एक एग्जांपल के थ्रू क्लियर करता हूं। देखो स्टूडेंट, ये मे बी आपने मैक्रो इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा, when everybody tends to save, total savings in the economy actually falls. अब मैं यहाँ पे एक चीज बस कहना चाहूंगा, when everybody tends to save, अगर मैं ये जो सेविंग वाला पोर्शन है मैं ये मान के चलूं कि यहाँ पे लोग क्या कर रहे हैं, कैश सेविंग्स में बिलीव कर रहे हैं, मैं अकाउंट सेविंग्स तक की बात नहीं कर रहा, क्योंकि अकाउंट सेविंग्स में स्टिल पूरे पूरे चांसेस है that your money will be mobilized to some other institutions, right. तो अब इसमें है क्या, जबकि हमें लगता है कि भाई सेविंग्स तो अच्छी चीज है, लेकिन अगर सारी की सारी इकोनॉमी सेव ही करना शुरू कर देंगी तो एक्चुअली में कहीं ना कहीं इकोनॉमीज जो है वो कोलैप्स होना शुरू हो जाएंगी, ठीक है। और अगर बिल्कुल ही अकाउंट में भी सेव करेंगी तो उससे भी चांसेस हैं जो आएंगे। अब ये है क्या चीज, इसको समझते हैं। सुन देखो ये कैसे काम करता है। देखो मान लो ये बंदा है, ये सौ रुपए कमाता है, सौ रुपए कमाने में से पहले ये नाइन्टी रुपीज स्पेंड करता था और टेन रुपीज क्या करता था, सेव कर लेता था, ठीक है। तो इसके नाइन्टी रुपीज के हिसाब से, और ज्यादातर लोग ऐसे ही करते थे कि ninety percent consume, ten percent save. तो जो आसपास के लोकल इन्वेस्टर्स, लोकल प्रोड्यूसर्स थे, उनको पता था कि भाई अच्छी खासी कंजम्पशन का मार्जिन है, तो इस कंजम्पशन को देखते हुए स्टूडेंट्स हमेशा क्या की जाती है, इन्वेस्टमेंट, है ना। क्योंकि आपको भी पता है कि आप हमेशा उसी जगह पे, उस एरिया में ऐसे प्रोडक्ट में इन्वेस्ट करना चाहोगे जिसकी कंजम्पशन हो, और उस एरिया में इन्वेस्ट करना चाहोगे जिस एरिया में लोगों के पास बाइंग कैपेसिटी हो, राइट। आप में से जो भी जिस भी जगह से पढ़ रहा है, अब मैं एक एग्जांपल लेना चाहूंगा that if you have sufficient money and, uh, कुछ आइडिया भी है, तो मुझे लगता है that most likely you will, uh, be investing your money, ठीक है, into in Connaught Place. Connaught Place Rajiv Chowk Delhi का अंदर एरिया, जो लोग स्टूडेंट दिल्ली से नहीं है और दिल्ली के बाहर से हैं वो एक बार चेक कर लें कनॉट प्लेस के बारे में, आपको पता चल जाएगा। अब मैं ये नहीं कह रहा कि हर तरह का बिजनेस, क्योंकि कुछ स्टूडेंट यहाँ पे पढ़ते हुए देखते हुए सोचेंगे कि सर कनॉट प्लेस में तो ये चीज चलेगी वो चीज चलेगी। मैं मान लो एक बार तो थोड़ा और स्पेसिफाई कर देता हूं ताकि आपके माइंड में ये, मैं अजम्पशन ले रहा हूं ताकि आपके माइंड में ये चीज ना आए कि नहीं मेरे एरिया में तो ये बिजनेस बहुत चल जाएगा। इसलिए मान लो मैं आपसे कहता हूं कि आप कोई रेस्टोरेंट का बिजनेस करना चाहते हो, ठीक है, तो अब आप एक बार चेक करना कनॉट प्लेस, आपको खुद ही यकीन हो जाएगा कि मैंने क्यों बोला कि रेस्टोरेंट का बिजनेस या कपड़ों का बिजनेस यहाँ बहुत चलेगा, ठीक है। मैं ऐसा नहीं कह रहा सिर्फ यही चलेगा, मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं कि यहाँ बहुत चलेगा, ठीक है। अब उसी जगह पे एक ऐसी, ऐसा आप में से कोई भी स्टूडेंट एक ऐसे जगह पे रह रहा है, ठीक है, जैसे मान लो नजफगढ़, दिल्ली में ही एक एरिया है नजफगढ़ नाम से, ठीक है। अब आप अपना कोई रेस्टोरेंट नजफगढ़ के बिल्कुल कहीं बिल्कुल आसपास जाकर के या उधर गांव बहुत है अभी भी वहां पे, वहां जाके खोल लो, तो वहां चलने के चांसेस स्टूडेंट कहीं ना कहीं आपके रेस्टोरेंट के कम है। क्योंकि ना मैं ये नहीं कह रहा कि वहां पे आबादी नहीं है, पॉपुलेशन तो वहां पे भी पहुंच चुकी है, डेवलपमेंट वहां पे भी हो रहे हैं, बड़े बड़े ब्रांड्स वहां पे भी चले जा रहे हैं, लेकिन स्टूडेंट अभी जो पॉपुलेशन जो उस एरिया में रह रही है वो कंपेरेटिवली रिजर्व्ड थोड़ी सी है, मतलब थोड़ी सी लोअर इनकम कैटेगरी के लोग वहां पे रहते हैं। अगेन जो नजफगढ़ के कोर जो जाट कम्युनिटी है वो बहुत पैसे वाली है, बट वो लोग ये रेस्टोरेंट और इन सब में कंपैरेटिवली कम बिलीव करते हैं, तो इस वजह से यहाँ पे आपकी इन्वेस्टमेंट जो है वो क्या हो जाएगी, फेल। तो अगर आप एक बात मान लो, इसका मतलब है आप इन्वेस्टमेंट हमेशा वहां करना पसंद करोगे जहां पे आपको लगता है कि अच्छा खासा लेवल ऑफ कंजम्पशन है। एक और एग्जांपल दूंगा, जो भी स्टूडेंट दिल्ली के हैं वो बहुत अच्छे से रिलेट कर पाएंगे। Students Punjabi Bagh club road, Punjabi Bagh club, अगर पंजाबी बाग क्लब रोड की मैं आपसे बात करूं तो जो भी स्टूडेंट्स हैं वो कनेक्ट कर लेंगे आराम से, क्योंकि आपको भी पता है कि बहुत अच्छा खासा बिजनेस यहाँ पे मिलता है। पूरे दिल्ली में जो सबसे ज्यादा कैफेज लाउंजेस वगैरह वो यहाँ पे बहुत ज्यादा है। क्यों? क्योंकि वो पूरी मार्केट ही वैसे डेवलप हो गई। अब मान लो ये इकोनॉमी के लोग 90% कंजम्पशन की जगह यहाँ के लोग सेव बहुत ज्यादा करने लग जाते हैं और ये लोग सिर्फ और सिर्फ मान लो 40% और 30% क्या है कंज्यूम करने लग जाते हैं, ठीक है। ऐसे में ये जो इन्वेस्टमेंट्स है ये फॉल करेंगे स्टूडेंट्स। इन्वेस्टमेंट के फॉल करने की वजह से आपका प्रोडक्शन फॉल करेगा, प्रोडक्शन फॉल करेगा तो आपका आउटपुट फॉल करेगा, आउटपुट नहीं चाहिए तो आपका एम्प्लॉयमेंट फॉल करेगा, एम्प्लॉयमेंट फॉल करेगा तो आपकी इनकम फॉल करेगी, और इनकम फॉल करेगी तो आपकी सेविंग जो आप बढ़ा रहे थे वो क्या करेगी, फॉल कर जाएगी। तो यही सेम चीज जो हम वहां पढ़ रहे थे वो यहाँ पे इस तरीके से होती है कि जब सारे लोग मिलकर के एक ही जैसी चीजें करने लग जाते हैं तो उसका जो इंडिविजुअल इंपैक्ट आना शुरू हो जाता है वो सही नहीं होता, वो आ, हमेशा क्या होगा, खराब। इसलिए हमेशा एक बैलेंस रहना चाहिए। वो बहुत सिंपल सी बात है ना, अगर सारे लोग पढ़ने ही लग जाएँगे तो डू यू रियली थिंक कि दुनिया के अंदर कोई भी जॉब्स बचेंगी? नहीं। जब सारे लोग पढ़ेंगे तो हर बंदा एंटरप्रेन्योर बनना चाहेगा। अगर everybody wants to become an entrepreneur तो जॉब दे, मतलब जॉब करेगा कौन जब सभी जा रहे हैं वो करना, सारे क्रिकेटर नहीं बन सकते, तो वो बैलेंस होना चाहिए। तो सारे वो पॉलिसी ना अपनाए तो ही ठीक रहता है, राइट।